हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम जान लेते हैं Point table के बारे में, क्योंकि अभी अभी पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका को हरा दिया है। और अभी जान लेते हैं सिनेरियो के बारे में, क्योंकि Point table पे बहुत ज्यादा फेरबदल हो गया है। और जान लेते हैं कितने चांस है पाकिस्तान को क्वालिफाई करने के, कितने चांस है बांग्लादेश को क्वालिफाई करने के लिए, क्या साउथ अफ्रीका वर्ल्ड कप से बाहर हो सकता है या इंडिया बाहर हो सकता है। पूरी जानकारी हम देख लेते हैं इस वीडियो में। तो बात करें Point table की, तो ग्रुप 2 का जो है इसमें बहुत ज्यादा फेरबदल हुआ है ग्रुप 2 में, जिसमें से नंबर 1 जो है वो इंडिया अभी भी है 6 पॉइंट के साथ प्लस नेट रन रेट के। दूसरे नंबर पे साउथ अफ्रीका है, साउथ अफ्रीका अभी का मैच हार गया है और इसके पास है 5 point plus net run rate जो है वो भी प्लस में है। तीसरे पे पाकिस्तान आ गया, सीधा पांचवें से तीसरे पे आ गया और अब इसके पास है 4 पॉइंट और ये भी प्लस में है। लेकिन पाकिस्तान से का जो प्लस नेट रन रेट है थोड़ा सा कम है साउथ अफ्रीका के। उसके बाद चौथा जो है बांग्लादेश है, इसके पास भी 4 है बट ये माइनस में है, इसका नेट रन रेट माइनस में है। उसके बाद आपको जिम्बाब्वे देखने को मिलेगा जो कि 2 पॉइंट के साथ 3 पॉइंट के साथ माइनस में, और छठवें नंबर पे नीदरलैंड है 2 पॉइंट के साथ माइनस में। अब देखो जिम्बाब्वे नीदरलैंड तो अभी आउट ऑफ हो गए हैं टूर्नामेंट से, बट पाकिस्तान के पास अभी बहुत ही अच्छा चांस है। चांस क्या है कि पाकिस्तान के पास 4 पॉइंट है और इनमें से सबके एक एक मैच बचे हैं, तो सबके एक एक मैच बचे हैं। पाकिस्तान का जो मैच बचा है वो है साउथ अफ्रीका बांग्लादेश के साथ। अभी जो मैच है पाकिस्तान का वो है बांग्लादेश से। इसमें से अगर पाकिस्तान जीतता है तो पाकिस्तान का हो जाएगा 6 पॉइंट, 6 पॉइंट हो जाएगा तो सीधा ही आ जाएगा दूसरे नंबर पे। यहाँ पे साउथ अफ्रीका का एक जो है वो है नीदरलैंड से, साउथ अफ्रीका का जो बचा है नीदरलैंड से है। तो यहाँ पे साउथ अफ्रीका अगर हार जाएगा नीदरलैंड से तो इसकी जगह पे पाकिस्तान क्वालिफाई कर जाएगा डायरेक्ट, अगर पाकिस्तान बांग्लादेश को हरा देता है। या इसमें से अगर इंडिया जो है, इंडिया का जो है जिम्बाब्वे से है, जिम्बाब्वे इंडिया को हरा देता है और पाकिस्तान अच्छे अंतर से बांग्लादेश को हरा देता है, तो Point table में दोनों का 6 और 6 पॉइंट हो जाएगा, तो जिसका नेट रन रेट बढ़िया रहेगा वो क्वालिफाई कर जाएगा।
ये दो सिनारियो है, इन दो सिनारियो में से अगर ऐसा हुआ तो पाकिस्तान क्वालिफाई कर सकता है। तो अभी जो ग्रुप 2 का है उसमें बहुत ज़्यादा फेरबदल हो गया है और रोमांस भी और ज़्यादा बढ़ गया है। देखते हैं कि आगे के मैचों के बाद कि कौन सी टीम क्वालिफाई करेगी। अभी 100% नहीं बोल सकते कि कौन सी टीम जो है क्वालिफाई कर सकती है। अभी जो अगला मैच बचा हुआ है उस मैच पे ही डिपेंड रहना होगा कि उसके मैच के परिणाम आने के बाद ही पता चलेगा कि कौन सी टीम क्वालिफाई कर रही है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं अगली वीडियो में।